दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और हाँ दोस्तों को शेयर ज़रूर कर दें जिसको भी इसकी ज़रूरत हो। हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, अगर आप कोई भी प्रोडक्ट किसी को भेजना चाहते हैं या कोई भी सामान है जो आप एक जगह से दूसरी जगह पर किसी को सेंड करना चाहते हैं, यानी कि वो बंदा आपसे दूर रहता है, आपको कुछ भेजना है, तो आप किस तरीके से उस सामान को Courier कर सकते हैं। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखें। वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और आप ये हमारा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप जो भी सामान, जो भी प्रोडक्ट आप किसी को भेजना चाहते हैं तो आप किस तरीके से उसको Courier कर सकते हैं। तो दोस्तों आप जो भी सामान भेजना चाहते हैं आपको सबसे पहले उसे पैकेट के रूप में पैक करना होगा पूरा, उसके ऊपर कवर करके उसको टेपिंग वगैरह अच्छे से कर देनी है आपको, जिससे कि जब आपको सामान है वो कहीं पे भी जाए Speed post के माध्यम से या किसी भी Courier से, तो उसमें से वो सामान बाहर ना निकले। तो इसके लिए आपको पूरा अच्छे से उसको कवर अप कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, उसके ऊपर आपको एक स्लिप लगानी होगी, जिस स्लिप पे आपको राइट साइड पे यहाँ लिखना है आपको टू, और जिसको आप ये सामान भेज रहे हो तो वहाँ पे उसका नाम, पूरा एड्रेस, उसके बाद उसमें पिन कोड उसका, और इसके बाद आपको उसका मोबाइल नंबर ज़रूर डालना है। जी हाँ दोस्तों, मोबाइल नंबर आपको ज़रूर मेंशन करना है, क्योंकि जब ये सामान जाता है अगर एड्रेस पे नहीं मिल पाता है वो बंदा तो उसको कॉल करके पता कर सकते हैं वो लोग। इसके बाद दोस्तों क्या करना है, नीचे फ्रॉम में आपको अपना नाम, अपना एड्रेस, पिन कोड और इसके अलावा आपको अपना मोबाइल नंबर भी डाल देना है। उसके बाद आपको ये जो पैकेट है आपका उसके ऊपर इस स्लिप को आपको लगा देना है, पूरा अच्छे से टेपिंग करके चिपका देना है जिससे वो फटे नहीं। इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, आपको जाना है पोस्ट ऑफिस, और पोस्ट ऑफिस में जाके उस काउंटर पे जाना है आपको जहाँ से Speed post की जाती है। वहाँ जाके आपको वो जो आपका पैकेट है वो आपको काउंटर पे देना है। उसके बाद दोस्तों उसका वेट किया जाएगा, उस वेट के अकॉर्डिंग आपसे पैसे लिए जाएंगे, कितना उसका वेट है उसके अकॉर्डिंग आपसे पैसे लिए जाएंगे। तो दोस्तों जब वो Speed post आपका किया जाएगा तो उस पर आप वो क्या करेंगे, तो जब वो आपका जो पैकेट है उसको Speed post करेंगे, वहाँ पर जब उसका वहाँ पर डाटा डालेंगे तो आपको एक स्लिप मिलेगी जिस पे एक नंबर डला होगा, जिसके माध्यम से आप उसे ट्रैक कर सकते हैं। तो आप किस तरीके से ट्रैक कर सकते हैं अगर वो अगर आप जानना चाहते हो, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है और यहाँ पे आई बटन में भी दे दूंगा, जहाँ पे आप आसानी से जाके पता कर सकते हैं कि आप अपना जो Courier है आपका Speed post का किस तरीके से ट्रैक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप आसानी से Speed post के माध्यम से आप अपना सामान भेज सकते हैं। इसके अलावा एक और तरीका है, अगर वो जानना चाहते हैं आप तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं उसके लिए उसके ऊपर भी आपके लिए वीडियो लेकर आ जाऊंगा। उससे आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है और आप घर बैठे ही अपना saman courier कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें और हाँ दोस्तों को शेयर ज़रूर कर दें जिसको भी इसकी ज़रूरत।